सो हेलो स्टूडेंट, कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ashu में। सो स्टूडेंट्स, इस वाली वीडियो में हम पढ़ रहे होंगे development in fish and fish में जब हम एक्सिस डेवलपमेंट पढ़ रहे होंगे, डोर्सल एंड ventral axis का फॉर्मेशन। ओके, तो आगे हमें पता लगेगा कि यहाँ पे है वो सेम एज इट इज़ जैसा कि amphibian में प्रोसेस होता है वैसा का वैसा यहाँ पे फिश में होता है। सो ओके, सो फिश में हम, हम पढ़ेंगे और साथ में साथ हमारा एम्फीबिया का भी है वो कंप्लीट हो जाएगा। ओके, सो ये video as per your request, एक रिक्वेस्ट पे ये वीडियो है वो बनाई जा रही है। सो चलो शुरू करते हैं। सो वीडियो रिक्वेस्ट हालांकि पाँच छः दिन पहले किया गया था, लेकिन मटेरियल बनाने में और वीडियो बनाने में थोड़ा लेट हो गया, इसके लिए I am really sorry. तो शुरू करते हैं वीडियो को। So axis formation in fish embryo की हम uh, बात करें, शुरुआत करें। सो dorsal-ventral axis से हम शुरुआत करेंगे, आगे हम एंटीरियर पोस्टीरियर कैसे बनता है वो भी देखेंगे। Okay, and dorsal-ventral axis formation, the embryonic shield यहाँ पे इम्पोर्टेंट रोल है वो प्ले uh, करती है। ओके, सो embryonic shield होती है वो मेन रोल यहाँ पे है वो करती है। So in both fishes and amphibian BMP protein made in the ventral and the lateral region of the embryo would normally cause the ectoderm to become epidermis. Okay, so यहाँ पे क्या होता है, जैसे कि
जैसे कि ये एक embryo है। सो यहाँ पे क्या होता है, सो ventral इसकी साइड वहाँ पे जहाँ पे ये क्या होता है, BMP है, वो BMP एक प्रोटीन है, यहाँ पे हाई रहता है वो ventral साइड में, ठीक है। एंड ये साथ में वो करता क्या है, जैसे कि एपिड epidermis होती है उसको फॉर्मेशन कराता है, ectoderm से है वो epidermis का फॉर्मेशन है वो कराता है। नॉर्मली जैसे कि यहाँ पे lateral साइड में ectoderm होती है, उसको है वो BMP है वो epidermis में है वो कन्वर्ट कराता है, ठीक है। जबकि नॉर्मली है वो ectoderm है वो neural neural tube वगैरह है वो बनती है, लेकिन BMP जहाँ पे होगा वहाँ पे वो neural tube नहीं बनेगी, ठीक है। सो आगे हम देखते हैं। So the notochord of both fishes and amphibian secrete factor that block this induction and thereby allow the ectoderm to become neural. Okay, अब notochord की बात अब जब हम करते हैं, सो notochord आप सभी को पता है, notochord है वो ventral की साइड में नहीं होता है, ठीक है। notochord है वो ventral की साइड में नहीं होता है, तो क्या होगा, ventral की साइड नहीं होगा तो वहाँ पे BMP नहीं होगा, ठीक है। और जबकि notochord की साइड में कुछ ऐसे प्रोटीन होते हैं जैसे कि कॉर्डिन, कॉर्डिन की प्रोटीन की हम बात करेंगे, सो वो है वो BMP को रोकेगा। सो BMP को रोकने से क्या होगा, वहाँ पे जो ectoderm होगा वो neural tube का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है।
वहाँ पे BMP उसको रोकेगा नहीं, ठीक है। वहाँ पे notochord में, अ, ventral साइड नहीं होती है notochord की साइड, और ventral साइड नहीं होने के कारण वहाँ पे BMP नहीं होता है। BMP नहीं होने के कारण वहाँ की ectoderm है वो neural tube का फॉर्मेशन कर लेती है, सिंपल, ठीक है। So in fish the BMP that ventralize the embryo is BMP2B, uh, protein का नाम है, ठीक है, वे-, ventral साइड में है वो एक्सप्रेस होता है। So the protein secreted by the, uh, chordamesoderm that be bind with inactivate BMP, inactivates BMP2B is a chordin like paracrine factor called chordin. Okay, so वहाँ पे क्या होता है, chordin है वो प्रोटीन इनएक्टिवेट करता है BMP2B को, या फिर हम कह ले BMP2B को है वो रोकता है, ठीक है। सो एक तरफ हम कह रहे हैं ये ventral साइड है, यहाँ पे BMP है, ठीक है, BMP है, इसका मतलब यहाँ की ectoderm है वो epidermis फॉर्मेशन कर रही है। एक तरफ हम दूसरा मान लो डोर्सल की, थोड़ा बहुत डो-, डोर्सल की साइड हम कह रहे हैं कि chordin है वो, अ, chordin है वो प्रोड्यूस हो रहा है, जो कि किसको रोकेगा, इस, इस साइड में BMP आने को रोकेगा, BMP के एक्सप्रेशन को ये रोक देगा, BMP के एक्सप्रेशन को रोकेगा, इसका मतलब यहाँ की ectoderm है वो neural tube का फॉर्मेशन कर सकेगी, ठीक है। इसका मतलब, अ, यहाँ पे वो ventral साइड नहीं होगा। सो BMP है वो मेजर रोल, अ, कर रही है ventral dorsal ventral axis में, ओके। सो अब आप ये एक इमेज भी देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे जैसे कि ये endoderm है, ये mesoderm है, और ये ऊपर वाला ectoderm है, और ectoderm की ये साइड जैसे कि ventral वाली साइड है, यहाँ पे BMP2B है वो प्रोटीन एक्सप्रेस हो रहा है। सो यहाँ वाली जो ectoderm है वो है वो epidermis का फॉर्मेशन करेगा, इधर वाला, यहाँ पे neural ट्यूब्स वगैरह नहीं होगी, ठीक है। सो यहाँ पे है वो chordin है, chordin BMP2B को यहाँ पर इधर, इधर वाली, अ, जो एक्सिस पे है वो एक्सप्रेस करने से रोकेगा chordin, तो इधर वाली ectoderm है वो neural tube का फॉर्मेशन है वो कर लेगी। यहाँ पे देखो neural प्लेट है वो बन रही है, ओके। सो आगे हम देखते हैं। So, uh, if the chordin gene is muted, अगर chordin जीन यहाँ पे देखो म्यूट, म्यूटेट अगर हो जाएगा तो BMP2B इधर भी आ जाएगा, ठीक है। तो इधर वाली साइड में neural tube है वो फॉर्मेशन ही नहीं होगी ectoderm से, okay. So the neural tube fail to form. It is hypothesized, uh, that different concentration of BMP2B pat-, uh, pattern the ventral and lateral region of the zebrafish ectoderm and mesoderm, and that the ratio between chordin and BMP2B may specific the pos-, uh, position along the dorsal ventral axis. So इसलिए इन दोनों का, uh, कंसंट्रेशन है वो मेंटेन होना चाहिए एक्सिस के लिए। अगर ऐसा भी नहीं है कि, uh, BMP, BMP ज़्यादा एकदम से ज़्यादा हो जाएगा, chordin होगा ही नहीं, तो क्या होगा इधर वाले वो neural tube भी नहीं बनेगा। सो chordin भी थोड़ा बहुत होना, uh, ज़रूरी है। तो दोनों का है वो रेशो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Axis Formation में। So the embryonic shield appears to Uh, acquire its organizing ability in much the same way as in uh, its uh, amphibian counterparts. In amphibian, the ectoderm cell beneath the beneath the dorsal blastopore lip Nieuwkoop center accumulate beta catenin. So वहाँ पे है वो न्यूक्यूप सेंटर होता है डोर्सल की साइड में, वो बेसिकली बीटा कैटेनिन है, वहाँ की सेल्स है वो प्रोड्यूस करती है। ओके, ये amphibian में है वो देखा गया। सो वहाँ की जो डोर्सल ectoderm लिप है, न्यूकूप सेंटर है, सो बीटा कैटेनिन अक्यूमुलेट वहाँ पे होता है, सो जिससे है वो डोर्सल है वहाँ का वो पार्ट है वो बनता है। और बहुत सारे एक्सपेरिमेंट है वो किए गए हैं कि न्यूकूप सेंटर को है वो ventral साइड में है, जब हम ट्रांसप्लांट कर देते हैं सो वो ventral साइड भी है वो डोर्सल में है वो बदल जाता है, तो दो दो डोर्सल यानी सेकेंडरी एक्सिस का फॉर्मेशन वहाँ पे देखा गया। सो ऐसे एक्सपेरिमेंट है, आपने भी सुना होगा। So So this uh, protein is uh, critical in amphibian for the ability of the endoderm to, in, to induce the cells above them to become the dorsal lip cell. In zebrafish, the nu uh, nuclei in, in the that part of uh, the uh, dorsal syncytial layer uh, that lies beneath the cell that uh, will become the embryonic shield similarly accumulate beta catenin. So so, हमने पिछली वाली जो जिस वीडियो में कमेंट आया था, सो वहाँ पे उस वाली वीडियो में वो हमने देखा था योक्स इनिशियल लेयर जो कि है वो embryonic जो शील्ड जिससे वो बनती है उसके बीनीथ यानी नीचे की साइड में एक लेयर होती है, उन सेल्स की योक योक्स इनिशियल लेयर होती है, ठीक है। सो वो वाला पार्ट भी एकदम सेम पार्ट amphibian जैसा वो डोर्सल लिप जैसा वो काम करता है, बीटा कैटेनिन है वहाँ पे भी प्रोड्यूस होता है, एक्यूमुलेट होता है। Okay, so this this protein distinguish the dorsal yolk syncytial layer uh, from the lateral and ventral yolk syncytial layer region. Okay, अब नाउ हम बात करते हैं एंटीरियर पोस्टीरियर Axis Formation की। तो यहाँ पे टू सिग्नलिंग पाथवे हमें वो देखे देखेंगे, two signalling centers. So both head are at the former animal cap and the both tail are located vegetally. So animal uh, animal region, animal pole वाले रीजन और वेजिटल पोल यानी नीचे वाले पोर्शन, सो दोनों है वो रिस्पेक्टिवली हेड एंड टेल का फॉर्मेशन करते हैं। So specific during oogenesis, specify oogenesis के ड्यूरिंग है वो स्पेसिफाइड है वो हो जाता है। And the animal cap marks the anterior of the embryo. This axis becomes stabilized during gastrulation, okay, through two distinct uh, signaling center. First, a small group of anterior neural cells at the uh, at the border between the uh, neural and surface ectoderm, a region uh, that become the pituitary gland, nasal placode and uh, anterior forebrain, secrete compounds that cause anterior development. Okay, so anti, uh, anterior uh, part की तरफ uh, हम बात कर रहे हैं। ओके, सो वहाँ की सेल्स है। Okay, so neural cells, so जैसे कि हमने uh, बात की, जैसे कि जैसे कि हमने बात की इधर BMP है और यहाँ वाला पोर्शन है वो ventral वाला पोर्शन कर रहा है और इधर वाला जो ectoderm है वो epidermis का फॉर्मेशन कर रहा है, यहाँ पे neural सेल्स नहीं है। ओके, और यहाँ पे है वो कॉर्डिन था और यहाँ वाली सेल्स है वो neural सेल्स थी। ओके, सो और यहाँ की ectoderm भी है वो neural ट्यूब बना रही, तो यहाँ वाली सेल्स है वो जो कि आगे जाके फोर ब्रेन वगैरह का पार्ट है वो बनाती है, हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी। सो ये वाला पोर्शन है, इधर वाला है वो एंटीरियर पार्ट का है वो फॉर्मेशन करेगा और नीचे वाली जो सोमाइट सेल्स है यहाँ पे वो neural, neural है सेल्स नहीं है, वो नीचे वाली सेल्स है वो पोस्टीरियर सेल्स है वो बनाती है, वो आगे हम बात करेंगे, ठीक है। सो ऊपर वाली जो सेल्स है ये आप समझ गए होंगे, एंटीरियर पार्ट है वो बनती है, ठीक है। अब यहाँ पे एक एक्सपेरिमेंट है वो शो किया गया है। So if, if these anterior neural cells are experimentally placed more posteriorly in the embryo, they, they will cause the neural cells near them to assume that the characteristics of four, forebrain neurons. So okay, so उन, उन ऊपर वाली सेल्स को हम वो नीचे पोस्टीरियर पार्ट की तरफ हम अगर रिप्लेस, ट्रांसप्लांट कर दें, सो वहाँ पे उन सेल्स जैसे करेक्टरिस्टिक्स है फोर ब्रेन की neural सेल्स के करेक्टरिस्टिक्स है वहाँ पे देखे जा सकते हैं। So the second signalling centre कहाँ पे है? So in the posterior of the embryo consist of lateral mesoderm and, uh, precursors at the margin of the gastrulation blastoderm. These cells produce, uh, uh, caudalizing compounds. Okay, caudalize, caudal, uh, caudalizing compounds होते हैं and most likely, uh, nodal related protein, और उधर ही पार्ट में है वो नोडल वाले है वो प्रोटीन है वो सीक्रेट होते हैं, बिकॉज, uh, डोर्सल पार्ट से है वो वेज, वेज डी प्रोटीन है वो सीक्रेट होता है, वेज डी है वो mesoderm वाले पोर्शन की तरफ है, नोडल है वो रिलेटेड प्रोटीन है वहाँ पे है वो एक्सप्रेस है वो कराते हैं, तो उधर है मोस्ट लाइकली है वो, uh, nodal related protein and activin, uh, है वहाँ पे है वो ज़्यादा ही मात्रा में है वो कंसंट्रेशन है उन प्रोटीन की रहती है। Okay, so if transplant, uh, transplanted adjacent to anterior neural ectoderm, तो वहाँ की पोस्टीरियर वाली वो सेल्स जो होती है वहाँ पे एंटीरियर पार्ट में अगर हम ट्रांसप्लांट कर दें, सो, सो क्या होता है, so this tissue will transform the presumptive forebrain tissue into hindbrain like structure. Okay, so so, अब हम इसका एक डायग्राम भी देख, यही डायग्राम हम इसमें देखेंगे। जो देखो ये यहाँ की, जो हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे जो एंटीरियर वाला पार्ट है वहाँ पे neural सेल्स होती है। ओके, सो वहाँ पे है वो एंटीरियर वाला पार्ट होता है, और हम जब नीचे पोस्टीरियर वाले पार्ट की यहाँ पे बात करें, पोस्टीरियर जहाँ पे है वो, अ, mesoderm है वो आता है, ये, ये endoderm है, ये mesoderm है और ये वाला ऊपर वाला है वो ectoderm वाला पार्ट है। सो यहाँ पे क्या होता है, नोडल लाइक प्रोटीन्स होते हैं, activin mostly activin and nodal like protein है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप नोट कर लीजिए कि activin and nodal like protein है, यहाँ पे है वो mesoderm के साइड में है वो होते हैं, एंड ये ऊपर की साइड में इसको है वो इंड्यूस करते हैं पोस्टीरियर neural इंड्यूसिंग सिग्नल को। और यहाँ पे वो अब हमने देखा हिंड ब्रेन जैसी स्ट्रक्चर है वो ऊपर ट्रांसप्लांट करें तो हिंड ब्रेन जैसी स्ट्रक्चर है वो बनती है। So left right axis formation की बात करें, so little is known about left left right right axis formation in fish. In zebrafish a gene called nodal related two gene is expressed slowly in the left side. Okay, so left lateral की साइड में, लेफ्ट साइड में है वो, लेफ्ट राइट एक्सिस की बात करें सो लेफ्ट साइड में नोडल रिलेटेड टू जीन है और उसका प्रोटीन है वो एक्सप्रेस होता है लेफ्ट साइड में, and left side of lateral plate mesoderm and nodal related to gene भी क्या करता है, is a is a paracrine factor of T G F beta family. Okay, so T G F beta family है उसका है वो पैराक्राइन फैक्टर की तरह है वो काम करता है। ओके, अब देखिए डेवलपमेंटल बायोलॉजी में तो हॉक्स जीन भी है वो बहुत ही ज़्यादा है, वो इंपॉर्टेंट रोल है वो प्ले करता है। ठीक है, important role for identify to different part of the body. And अगर हम बात करें frog में भी एक्सिस डेवलपमेंट की, एंड जब लिम्ब डेवलपमेंट की अगर हम बात करते हैं सो उसमें भी है, जैसे कि मैं ड्रॉ करूँ लिम्ब डेवलपमेंट में स्टाइलोजुगो एंड जो आगे वाला पार्ट है जहाँ पे डिजिट है वो होती है, सो उसमें भी है वो डिस्टिंग्विश करने में है वो हॉक्स जीन है वो आ, बहुत ही काम आता है, सोमाइट सेल में होता है और, और भी बहुत जगह है हॉक्स जीन है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे कि यहाँ इस वाले एरिया में है वो हॉक्स नाइन एंड टेन वाला है वो प्रोटीन है जीन है वो एक्सप्रेस होता है, एंड इस वाले में हॉक्स इलेवन है वो एक्सप्रेस होता है, और जो डिजिट वाले जो एंड वाले पार्ट में है वो है हॉक्स थर्टीन, हॉक्स थर्टीन है, और जहाँ पे डिजिट वन होती है वहाँ पे हॉक्स थर्टीन डी वाला जो जीन है वो इस प्रकार से है वो सारे एरिया को डिस्टिंग्विश करता जाता है। हॉक्स जीन भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, सो इस वाली वीडियो में इतना ही, और जिन्होंने भी कमेंट किया था बहुत ही अच्छा कमेंट किया था, क्योंकि डेवलपमेंटल बायोलॉजी में बहुत ही कुछ सीखने को हमें मिलता है। सो बट बहुत ही बड़ा पोर्शन होता है डेवलपमेंटल बायोलॉजी, और उन्होंने स्पेसिफिक बताया भी नहीं कि डेवलपमेंट किसके ऊपर वीडियो बनानी है, तो फिश के ऊपर ही वो वीडियो बनाई हुई तो, तो फिश के ऊपर ही है वो वीडियो बनाई है, और एम्फीबिया में ऑलमोस्ट ऐसा ही होता है। और भी अगर स्पेसिफिक वीडियो चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हो, वीडियो में थोड़ा लेट हो सकता है बिकॉज अभी थोड़ा इस वाले पोर्शन में है वो टाइम नहीं मिल पा रहा है। सो लेकिन कोशिश करेंगे वीडियो, पूरी कोशिश करेंगे वीडियो लाने की। सो आप और भी कमेंट वो कर सकते हो डेवलपमेंटल बायोलॉजी के relative and all other life science के regarding. Okay, so thank you, thank you for supporting. Okay, bye.